अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो आज मैं फिर से आई हूँ एक नई Recipe के साथ, जो कि बड़ी की recipe है। और ये दाल की जो बड़ी होती है ना, उसकी Recipe है और ये बहुत ही मज़े की Recipe है। आप अगर कभी खाए हैं या नहीं पता नहीं, तो मैंने जो है सोचा आज बड़ी की Recipe शूट किया जाए। तो video को बिना स्किप किए आप लास्ट तक एंजॉय कीजिएगा। मैंने गैस का फ्लेम ऑन करके एक पैन रख दिया था, उसमें 3 टेबल स्पून सरसों का तेल डाला है। और फिर जब ये गर्म हो जाए, जब इसमें डालेंगे 2 सूखी मिर्च जो रेड वाली होती है वो डाल देंगे इसमें। और डालने के बाद जो है इसको भी थोड़ा सा भून लेना है इसमें। और फिर जो है इसमें एक मीडियम साइज़ के प्याज को मैंने बारीक स्लाइस में कट किया था, इसमें डाल देंगे। और डालने के बाद इसको भी थोड़ा भून लेना है। अब देखेंगे जो हमारा जो मिर्च है इसका तो कलर चेंज हो गया है। इस मिर्च को अब यहाँ पे निकाल देंगे, किसी भी बर्तन में निकाल लें आप। और जो प्याज है इसको कंटिन्यू यहाँ पे थोड़ा ब्राउन करना है, जो ब्राउन कलर आता है इस टाइप का आप कर लें। बस यहाँ पे आप देखेंगे जो प्याज का कलर इस तरीके का दिखेगा आपको, यहाँ पे निकाल लेना है। ज़्यादा ब्राउन मत करें वरना जो है आपका प्याज जो है वो काला पड़ जाएगा। यहाँ पे जो प्याज को निकाल लेंगे उसी प्लेट में। और फिर जो है जो ऑयल गर्म था इसमें डाल देना है बड़ी। मैंने जो है 100 ग्राम बड़ी लिया था, इसमें डाल देंगे। डालने के बाद जो है इसको अच्छी तरीके से तल लेना है। थोड़ा सा जब इसका कलर थोड़ा चेंज हो जाए, और देखिए जो मैंने प्याज और मिर्च को जब तल के निकाला था इसका एक फ़ाइन पेस्ट बना लें। अब देखिए फिर लगातार जो है बड़ी को इस तरीके से तलने के बाद मैंने हाफ टी स्पून जो है गार्लिक का पेस्ट डाला है इसमें। आप देखेंगे यहाँ पे थोड़ा जब कलर चेंज हो जाए जब ही डालें यहाँ पे। देखिए उसके बाद जब इसको डालने के बाद थोड़ा सा तल ले, थोड़ा जो गार्लिक का जो पेस्ट है थोड़ा इसका कच्चा फ्लेवर होता है इसमें निकल जाएगा। और उसके बाद जो है थोड़ा रोस्ट होने के बाद मैंने एक मीडियम साइज़ की प्याज को इस तरीके से जो है स्लाइस में ही कट किया है। ये थोड़ा मोटा मोटा साइज़ का है, इसमें डाल देना है। आप इसको रफली भी कट करके डाल सकते हैं। और मैंने जो अभी पेस्ट बनाया था प्याज और मिर्च की, वो इसमें डाल देंगे। अब उसी बर्तन को मैंने थोड़ा सा खंगाल के भी डाल दिया है। अब जो है लगातार इसको भी हाई फ्लेम पे इसको भून लें। और भुनने के बाद मैंने यहाँ पे हाफ टी स्पून जो है ब्लैक पेपर डाला है, काली मिर्च का पाउडर, और 1/4 टीस्पून जो है जीरा का पाउडर डाला है। और यहाँ पे नमक जो है आप स्वाद के अनुसार डालें। यहाँ पे हल्दी मैंने नहीं डाला है और ना ही मिर्च, क्योंकि मिर्च मैंने लाल सूखी मिर्च ली थी, वही इसमें तीखा फ्लेवर देगा। अगर आप जो है इसमें थोड़ा और तीखा खाना चाहते तो थोड़ा और पाउडर डाल सकते हैं, बट इतना काफ़ी है, इसमें तीखा परफेक्ट आया है। यहाँ पे जो है मैंने जो है हाफ ग्लास से थोड़ा सा ज़्यादा मैंने पानी ऐड किया है। और पानी ऐड जो है करने के बाद मैंने यहाँ पे टेस्ट किया था, मुझे नमक कम लगा था तो नमक मैं और डाली हूँ। यहाँ पे आपको जितना आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दे। उसके बाद इसको कवर कर दे।
कवर करने के बाद जो है 10 से 12 मिनट के लिए इसको पकाएं। और पकाने के बाद जो है इसका देखिए मैंने लीड हटाया है इसको। उसके बाद देखेंगे ये बड़ी का साइज़ भी थोड़ा बड़ा हो गया है। और उसके बाद अगर आपके बड़ी में अगर पानी हो तो आप इसको थोड़ा फ्लेम को हाई करके इसको सुखा ले। अब जो है आप सर्व करें किसी भी प्लेट में। आप इसको रोटी, पराठे या फिर राइस के साथ इसको खा सकते हैं। ये बहुत ही मज़े का लगता है Recipe. आप कमेंट करें मुझे ये आपको ये Recipe कैसी लगी है। नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन है, उसको भी दबाकर मुझे सपोर्ट कीजिए। फिर से मिलेंगे एक नई Recipe के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए हमें। अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching. दुआ में याद रखिएगा।